Welcome back to my YouTube channel. आज का जो टॉपिक है वो हमारा एचपी की bios को अनलॉक के ऊपर है। जो एचपी के आजकल के जो लेटेस्ट जनरेशन के बोर्ड आ रहे हैं उसमें एचपी की जो bios में पासवर्ड लगे होते हैं उनको आप कैसे अनलॉक कर सकते हैं। ये मेरे पास दो मॉडल लिए हुए हैं, एच पी एलाइट बुक आठ सौ चालीस जी थ्री है, H P elite book X three six zero आठ एक्स तीन सौ साठ जी एट है। इनमें आजकल क्या होता है, bios में जब पासवर्ड लगा रहता है तो इनको पासवर्ड को अनलॉक करने का क्या प्रोसेस रहता है तो आज हम देखेंगे। सबसे पहले मैं, मेरे पास ये एक बैकअप है जिसमें पासवर्ड लगा हुआ है, इसका हम अनलॉक करना सीखेंगे। सबसे सिंपल तरीका क्या है, पहले आप क्या करिए, इस मॉडल को कॉपी करिए और एचपी की साइट पर आप चले जाइए। यहाँ पर एचपी सपोर्ट आप लिखेंगे। आपके पास दो ऑप्शन हैं bios को अनलॉक करने के, या तो आप bios दूसरी उसमें इंसर्ट कर दें या फिर आप इसी bios को प्रिपेयर करके पासवर्ड को हटाएं। तो चलिए हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पे आप bios का कोई भी वर्जन ले सकते हैं। यहाँ प्रीवियस वर्जन में जाइए। याद रखिएगा जब भी आपको bios बनानी हो या प्रिपेयर करनी हो तो यहाँ जो सबसे नीचे की साइड में है, यानी कि ये जब 2016 में ये लॉन्च हुआ था लैपटॉप और ये लास्ट जो अपडेट आया है वो 2022 है। आप क्या करिए, जब भी उठाएंगे, अगर आपको वर्जन के बारे में नॉलेज नहीं है और आपके पास कोई जो bios मिली है वो स्क्रैप bios है, यानी कि कोई ओरिजिनल bios बैकअप नहीं है, तो आप क्या कर सकते हैं, कोई सा भी इसमें से वर्जन ले लीजिए, सभी वर्जन की bios काम करती हैं इस पर। तो हम भी क्या करते हैं, इसको ले लेते हैं एक वर्जन। ये ज़रूरी नहीं है कि आप अपडेटेड लें या बिल्कुल लोअर वर्जन लें। इसको हम डेस्कटॉप पे सेव करेंगे हमारे अनलॉक वाले फोल्डर में। ये हमारे पास डाउनलोड हो गई। इसको जब भी आप एक्सट्रैक्ट करें, राइट क्लिक करके एक्सट्रैक्ट ना करें। कई बार क्या होता है, इसके अंदर जो फाइल रहती है वो इनक्रप्टेड रहती है और जब आप बनाने जाते हैं तो आपको नॉलेज नहीं रहती है कि वो इनक्रप्टेड फाइल है। तो उसके कारण से क्या होता है, आप बना तो लेते हैं, ऊपर और नीचे का डेटा मैच करके बना तो लेते हैं, लेकिन कई बार क्या होता है, बनाने के बाद डिस्प्ले नहीं आती है। तो इसको एक्सट्रैक्ट करने का सबसे अच्छा तरीका है, आप डबल क्लिक करें, नेक्स्ट नेक्स्ट, और इसको मैं एक्सट्रैक्ट कर लूँगा एक नए फोल्डर में। फोल्डर नंबर थ्री बन गया मेरा, इसके अंदर एक्सट्रैक्ट करेंगे।
और यहाँ पर ये एक्सट्रैक्ट हो गई है, ठीक है। मेरे पास ये एक्सट्रैक्ट होकर मिली है फाइल। याद रखिएगा जब भी आपको फाइल मिले आप समझ जाइए कि आपकी कंप्लीट BIOS है या फिर आपको BIOS रीजन मिला है। जैसे कि ये नाइन एम बी के आसपास मिला है और मेरी सिक्सटीन एम बी, यानी कि मुझे जो BIOS मिली है वो कंप्लीट क्या है, BIOS रीजन मिला है। ये मैं आपको बता दूं, ये केवल ऐसा उन्हीं मॉडलों में होता है जो इलाइट बुक होते हैं। नॉर्मल जो होम यूज़र के लैपटॉप होते हैं उनमें कंप्लीट BIOS मिल जाती है आपको। तो यहाँ पे आपके पास दो ऑप्शन है BIOS को रिप्लेस करने के, या तो यूएफआई रिप्लेसर से आप रिप्लेस कर लें या फिर हैक्स की मदद से। तो मैं दोनों ही प्रोसेस आपको बताऊंगा कि कैसे आप BIOS को रिप्लेस कर सकते हैं। पहले प्रोसेस को मैं ले लेता हूँ यूएफआई की मदद से। BIOS को ड्रैग कर दीजिए और राइट क्लिक करके इस पर क्लिक कर दीजिए, BIOS रीजन पे क्लिक करिए, राइट क्लिक कीजिए और रिप्लेस का ऑप्शन आ रहा है। फोल्डर के अंदर वापस से हम जाएंगे और ये मेरी फाइल है, इसको मैं क्या करूँगा, रिप्लेस कर दूंगा और सेव इमेज कर देंगे। यहाँ पे जो भी ना, नाम देना हो अनलॉक दे देते हैं, डॉट बिन, ये मेरी अनलॉक BIOS है, ठीक है। अगर मेरा पासवर्ड BIOS रीजन के अंदर था तो मेरा पासवर्ड हट चुका है। अब साइज देखिए दोनों का सेम है, ठीक है। अब मैंने आपको बताया यूएफआई रिप्लेसर की मदद से कैसे आपने इसको अनलॉक BIOS बनाया। अब मैं आपको बताऊंगा कि हैक्स की मदद से कैसे इसको बना सकते हैं। ऑप्शन कई सारे हैं, आप एफआईसी टूल की मदद से भी इसको रिप्लेस कर सकते हैं, लेकिन जो आपको ऑप्शन अच्छा लगे आप उससे रिप्लेस करिए, जो आसान तरीका लगे आप उससे। तो चलिए अब मैं आपको बताता हूं कि हैक्स की मदद से आप BIOS रीजन कैसे रिप्लेस कर सकते हैं। तो दोनों BIOS को आपको ओपन कर लेना है हैक्सॉप वर्कशॉप में और यहाँ पे टाइल वर्टिकली ले लेना है। अब यहाँ का डेटा एफ एफ है तो जाहिर सी बात है हम कंट्रोल एफ करके अगर सर्च करेंगे तो वो मैच नहीं करेगा। तो आप BIOS रीजन कैसे रिप्लेस कर सकते हैं, तो आपको पहले ये पता होना चाहिए ओल्ड बैकअप को आप ओल्ड BIOS को रिप्लेसर में ड्रैग कर दीजिए। मैंने ड्रैग किया तो सबसे पहले descriptor region, GB region, ME region, नीचे BIOS रीजन है, यानी कि हमें इसमें ओल्ड वाली में से BIOS रीजन को रिप्लेस करना है। तो कैसे रिप्लेस करेंगे, नीचे की तरफ बॉटम पे आइए, राइट क्लिक करिए, कॉपी एड्रेस कर लीजिए और इसको यहीं पे कर्सर को ब्लिंक करने दीजिए।
एडिट पे जाइए और गो टू ऑप्शन पे सेलेक्ट कर लीजिएगा। याद रखिएगा आपने जो एड्रेस कॉपी किया है वो हैक्स वैल्यू नहीं है, ये जो एड्रेस है वो डेसिमल पे टिक होना चाहिए, ऐसा ही नहीं होना चाहिए। यहाँ पे डेसिमल पे टिक कर लीजिए और राइट क्लिक करके पेस्ट कर दीजिए एड्रेस। ये अगर बिगनिंग है तो इसको आप क्या करिए, एंड ऑफ द फाइल, क्योंकि हम क्या कर रहे हैं नीचे से ऊपर की तरफ जा रहे हैं, तो नीचे से ऊपर की तरफ जितना एरिया है वो क्या है मेरा एम ई रीजन है, जीबी रीजन है, डिस्क्रिप्टर रीजन है। तो मैं क्या करूँगा, इसको क्या करूँगा, गो टू क्लिक करूँगा। अब ये क्या हुआ, अब कर्सर यहाँ पे आके ब्लिंक हुआ, ठीक है। अब मेरे पास दो ऑप्शन है, या तो मैं नीचे का एरिया सेलेक्ट करके डिलीट कर दूं, या फिर मैं क्या करूं, ऊपर का एरिया सेलेक्ट करके कट करके इस वाले एरिया में पुट कर दूं। तो मैं क्या करूंगा, सिंपल सा इसको शिफ्ट की दबा के और नीचे तक ले जाऊंगा और इसको राइट क्लिक करके डिलीट। अब क्या करना है, इस वाले एरिया को जो नया वाला अपडेटेड है कॉपी कर लीजिए और पेस्ट कर दीजिए। और यहाँ पे साइज़ देखिए, यहाँ पे साइज एग्जिट है और आप क्या करिए, सेव एज कर दीजिए, न्यू BIOS डॉट बिन के नाम से। अब ये आपकी एक न्यू BIOS बन गई और एक मेरी ये मैंने यूएफआई रिप्लेसर की मदद से बनाई और ये हैक्स की मदद से बनाई। अभी कई सारे ऑप्शन हैं जिसकी मदद से आप BIOS को अनलॉक कर सकते हैं। अब ये दो BIOS आपके पास, चाहे आप ये राइट करें चाहे ये राइट करें, BIOS आपकी अनलॉक हो चुकी है। अब इसमें सीरियल नंबर पुट कैसे करना है उसका भी प्रोसेस है, वो अगर आपको जानना है तो आप हमारी वीडियोस को परचेस कर सकते हैं। और आप और Advance Level पे अगर आप जानना चाहते हैं कि हमारी जो BIOS अनलॉकिंग की प्रोसेस क्या है, पूरा फुल वीडियो अगर चाहते हैं तो आप हमसे परचेज़ कर सकते हैं। आपको कॉन्टैक्ट नंबर मेरा डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।